सो हेलो लेजेंडरी गेमर्स चली बात कर लेतें फ्रीफार में आया वे कुछ होड़ने लीक्स एन अपडेट्स के बारे में तो हमारा सबसे पहला जो अपडेट निकल का था फेंड्स वे गन में होने वाले कुछ मोडिफिकेशन्स को लेकर तो इस लीक में टोटल तीन गन न परसंट इंक्रीज केह घा रहा है एंडड ग कि एक्यूरिसी को यहां पर बढ़ाया जा रहा है तेन परसंट यानि कि हम लोग कह सकते रिक्वाध को टेन परसंट रिडूस के जा रहा है वहां ॉहा इसा मतलब किया प्यू नॉर्मली ज इतना रिट अपरसंट मारता था 22 मतलब कि यार P90 नॉर्माली जितना रिक्वाइल मारता था उससे 10 परसेंट कम रिक्वाइल मारेगा ओबी 24 की अपडेट के बाद एंड गाइज 3 परसेंट रेट आफ फायर को भी इंक्रीज किया गया इसका मतलब भाई लोग अगर ओबी 24 की अपडेट के बाद आप लोग P90 वेपन को यूज करोगे तो 3 परसेंट जादा रेट आफ फायर ये देगी अभी के मुकाबल है अगर किसी बंदे के पास P90 की रेट आफ फायर वाली स्किन वी तब तो यार ये और भी OP चलने वाली तो आप लोग जल्दी से कमेंट करके बताओ आप लोग के पास P90 की रेट आफ फायर वाली स्किन है या फिन नहीं है अगर बात किजाए M14 की तो M14 में कुछ खास चेंजेज नहीं होने वाले हैं बस इसके डेमेज को थोड़ा सा छेड़ चाड़ किया गया तो भाई आप लोग को पताओगा M14 में मैक्सिमम डेमेज जो बढ़ता था वो था 58 का अगर जो मिनिममम डेमेज पढ़ता था आपक के एनिमी को वह होगा 25 यहां पर थोड़ सा डिसाइड अवांटेज हो जो मिनिममम डेमेज उसको और भी ज्यादा कम कर दिया गया है ऐसे में अगर आप का रिमी लेवल 3 अफी लेवल 4 का विश्ट पहने वे हुआ तो यहार उनको मारने में और भी ज्यादा प्राब्लम हो उसके बाद भाई लोग जो तीसरा गन निकल कर सामने आता है वो है प्लाजमा एंड यार प्लाजमा वेपन में जो चीजें इंक्रीज की गई है न भाई देखकर एक्दम मजा आ गया जैसे कि आप लोग देख सकतो भाई लोग एक्यूरिसी को 50% इंक्रीज क्या गया है ओ भाई सहाब मतलब कि यार अभी प्लाजमा वेपन की जितनी एक्यूरिसी है उससे भी 50% जादा आप लोग को एक्यूरिसी देखने को मिलेंगी ओवी 24 के अपडेट के बाद यार प्लाजमा वेपन तो और भी ओपी होने वाला है और प्लाजमा वेपन की स्किन भी निकल कर स देख सकतो यह गोल्डेन कलर की स्किन निकल कर सामया यह प्लाजमा वेपन की फिलहाल इसमें यह भी मैंशन नहीं किया गया इसके अट्रिब्यूट्स क्या होने वाले इसमें किन-किन चीजों को इंक्रीज की जाएगी फिलहाल इसके बारे में तो कुछ बताया नहीं गया यार plasma weapon की accuracy अभी बहुत अच्छी है and 50% और भी accuracy increase होने के बाद ये कैसी चलीगी guys आप लोग थोड़ा से imagine करो and OB24 के update के बाद मैं आप लोगो ये भी दिखाने की ज़गर कोशिश करूँगा plasma weapon की जो accuracy है वो अभी कैसी है and OB24 के update के बाद कैसी हो गई है ठीक है भाई लोग तो चलो यार बढ़ते निक्स्ट अपडेट की तरफ तो भाई लोग OB24 के regarding free fire में होने वाली maintenance update and इसके regarding date भी निकल कर सामने आ गई है कि यह कितने तरिक को maintenance update के लिए जाएगी वैसे आप लोग भी अंदाजा लगा सकते हो गोल्ड रायल को देखकर 24 तरिक को OB24 की update available कराई आप लोग देख सकते हो and OB24 के update के बाद हमारी loading screen कुछ ऐसी हो जाएगी यार लोडिंग स्क्रीन पर जो भी चीज़े दिखाए जारी है जो भी costumes दिखाए जारे उसके बारे में मैंने आप लोग को पहले ही बता दिया है कौन साइटम free में मिलेगा कौन साइटम diamond में मिलेगा तो उस वीडियो के लिंक में अपने इसी वीडियो के description box में दे दूँगा तो आप लोग जाकर जरूर देखना एंड जहां तक पता चला है लीक के according तो ये भी बताया जा रहा बुया इवेंट के दौरान ही elite pass को discount offer में available कराया जाएगा आप लोग को पता होगा एक wheel event available भी थी कल के भी update में मैंने आप लोग को बताया था तो हो सकता है बुया event के दौरान ही ऐसी कुछ wheel event available हो और वहाँ पर elite pass भी available कराया जाए तो guys elite pass discount offer जल्दी हम लोग को game के अंदर देखने को मिल सकता है और हो सकता है next scene की elite pass हम लोग को discount offer में देखने को मिला है वैसे वैर इस season का elite pass लगभग जाने ही वाला है तो इस season पर अगर discount offer ना ही आए तो बहतर हैगा and next season में जो new elite pass available होने वाली है उस time पर elite pass को discount offer में available कराया जाए तब तो यार और भी OP बात होगी and भाई लोग elite pass discount offer के regarding जैसे मुझे और भी कोई confirm update मिलती है तो मैं आप लोगो वो भी upcoming videos में बता दूँगा तो चलो यार बढ़ते next update की तरफ तो भाई लोग आप लोगो पताओ को आपने recent video में ही मैंने आप लोगो golden farmers gun की skin दिखाया थी clash squad rank के अंदर मतलब के यार clash squad rank पे हम लोगो कुछ missions करनी होंगी and उन missions को complete करने के बाद हम लोगो यह golden farmers gun की skin available करा दी जाएगी जैसे कि भाई लोग golden desert eagle के साथ हुआ था ना हम लोगो शायद से enemies को किल करने थे फिर matches खेलने थे उस बाद golden desert eagle available करा दिया गया था बिल्कुल यार उसी तरीके से farmers gun की यह golden skin भी available होने वाली है लेकिन यहां पर आप लोग साइड में देख सकते हो 3A Temporado करके कुछ लिखावा है मतलब कि temporary तो यार मैं बस यही थोड़ सा confused हूँ कहीं यह farmers gun की skin हम लोगो temporary तो नहीं मिल रहे ना मतलब कि 3 दिन के लिए तो नहीं मिल रहे ना ऐसा तो नहीं होगा ना कि 3 दिन के लिए फिर 7 दिन के लिए दे दिया जाए क्योंकि desert eagle जो golden clerk के ह तो यहीं बताया जा रहा है कि तीन दिन के लिए temporary मिलेगा अगर ऐसा हुआ भाई लोग तो यह golden gun की skin भी हम लोग को upcoming किसी event में देखने के मिले otherwise या जहां तक मुझे लग रहे यह golden farmers gun की skin हम लोगो clash squad game की अंदर प्रोवाइड कराई जाएगी जहां पर हम लोगो normal से missions करने ह होंगे एंड उन missions को complete करने के बाद हम लोग फ्री में इस golden farmers gun के skin को ले पाएंगे हैर यार ओभी 24 की update आने में ज्यादा टाइम नहीं बचीवी है तो जैसी ओभी 24 की update निकल कर सामने आ जाती है उसी दिन में आप लोग को यह भी बता दूंगा यह golden farmers gun की skin क्या हम लोग का permanent म मिल रही है या फिर temporary मिल रही है तो चलो यार बढ़ते निक्स्ट अपडेट की तरफ तो भाई लोग आप लोग को इस backpack के बारे में बहुत ही अच्छे तरह के सपता हुआ क्या यह backpack अपने टाइम पर बहुत ही ज्यादा popular हुआ था तो यह इसी backpack का एक नया texture एक नया skin आप backpack के design में बस backpack का जो color है जो texture उसको थोड़ा सचेंज करके का इस देख सकते हो लेवल वन पर यह backpack कुछ ऐसा दिखने वाला बस skin को यहां पर चेंज कर गया है थोड़े से color को texture को चेंज कर गया है एंडियर लेवल 3 पी यह backpack कुछ ऐसा दिखने वाला तो आप लोग कमेंड कर कि available हो सकता है तो शायद से यार जहां तक मुझे लग रहा है Halloween event के दौरान यह backpack हम लोग को available कराई जाएगी क्योंकि और बुया event में कौन-कौन से नहीं item निकल कर सामने आ हैं सब कुछ guys A to Z मैंने आप लोग को बता दिया है इस वाले वीडियो में यह वाली वीडियो में आ यह backpack जहां तक मुझे पता है Halloween event के दौरान available हो तो जैसी इस backpack regarding मुझे और भी कोई नहीं update मिलती है तो मैं आप लोग को upcoming वीडियो में बता दूँगा तो चलो यार बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ आप लोग को पता होगा जब यह ज़ाडू वाली सर्फवड available कराए गए थी diamond top up event में अपने टाइम पर बहुत ज्यादा यह popular हुआ था एंड जहां तक मुझे पता है 80% बंदों ने इस ज़ाडू वाले सर्फवड को जरूर से जरूर लिया होगा diamond top up event से शायद से diamond top up event में available हुआ था अगर कहीं और available हुआ तो आप लोग कमेंट करके बता देना मुझे उतना कुछ खास याद नहीं है लेकिन हाँ मेरे दिमाग में आ रहा शायद से diamond top up event में इस ज़ाडू टाइप का सर्फवड एक और निकल कर सामने आ गया है लीक में जैसे कि भाई लोग आप ल ज़ाडू बना दिया गया इस सर्फवोड को और यार यह सर्फवोड भी हम लोग को हेलोविन इवेंट के दारा नहीं अवलेबल कराई जाएगी क्या यह सर्फवोड भी diamond top up event में अवलेबल होगी या फिर किसी other special event में अवलेबल होगी वह मैं आप लोग को upcoming update में बता दू तो आप लोग को यह ज़ाडू वाली सर्फवोड की स्किन कैसी लगी लोल तो चलो यार बढ़ते निक्स्ट अपडेट की तरफ तो हमारा अगला जो अपडेट निकल के आता फ्रेंट्स वे गेम के अंदर एवलेबल होने वाले ने कॉस्टूम को लिकर तो यार लीक में द लोग छोटी सी वीडेव सकते हो मेल का कॉस्टूम कैसा होगा उसके टेक्च्ट्र कैसे होंगे फ्रंट से वह कैसा दिखेगा वैग कैसा सब टाइट कुछ रवले आया जॉदा पसंद आया कुछ सक्टाइब की तक skirt वे अंदर में बनी बह ihr continues पसद नहीं है कॉ lui इसका है 두 कमेंट करके बताब आप लोगों को यह को Justume कैसे लगा यहां पर मैंधने की है यहां पर वह खीलतन की चील पर कट्थर कोर्यदा म्सिद्रूंध देख सकतेशने क्मेंЭ्ट की कश्च अलंग पर से नहीं आया ओवराल जो भी कॉस्ट्म निकलकर सामने आए हैं इसका भी मुझे बहुत ही कमाल का लगा तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना आप लोग का मेल का कॉस्ट्म अच्छा लगा या फिर फीमेल का कॉस्ट्म अच्छा लगा एंड गई जहां तक मुझे लगता इन कॉस्ट्म के बारे में देखो भाई लोग यह सिर्फ मेरी एक प्रिडिक्शन ने लीक में ऐसा कोई भी डेटेल मेंशन नहीं किया गया है तो जहां तक मुझे लगता है भाई लोग यह कॉस्ट्म भी हम लोग को डामांड रॉयल के अंदर ही देखने को मिलेंग हमार अगला जो अपडेट निकल का था फ्रेंड्स वे दिवाली इवेंट को लेकर तो आप लोग को पताओ को अपने पिछले वीडियो में मैंने आप लोग बताया था दिवाली इवेंट के दौरान हम लोग को मैजिक क्यूब्स फ्री में मिल सकते हैं तो हमारे बहुत आफर आने वाला है नया दिवाली इवेंट आने वाली है इस दौरान हम लोगों को मैजिक क्यूब फ्रेंग्मेंट्स एबलेबल कराई जाए क्योंकि 2019 में जो दिवाली इवेंट आय थी एंड उस दौरान जो मैजिक क्यूब दिये जा रहे था नियार उस टाइम बहुत ज क्यूब को डिटेक्ट भी कर लिया गया था आप लोगो पता होगा उसको लेकर बहुत जादा कॉंटरवर्शी वीवा था यहां तक मुझे पता है गईना वाले इस पार दिवाली ओफर में सीधा सीधा मैजी क्यूब एवलिबल नहीं करवाने वाले हो सकता है मैजी क्यूब फ्रेग्मेंट्स दे और हम लोगो कुछ मिशन्स करने हो तब जाकर हम लोगो डेली के मैजी क्यूब फ्रेग्मेंट्स मिल जाए और उसके हैल्प से हम लोग मैजी क्यूब को एक्चेंज कर पाएं लेक फिर मैजी की फ्राइग्मेंट एवलेबल कराया जाएगा तो चलो यार वीडियो को भी यहीं एंड करते हैं यहीं कुछ छोटे मोटे अपडेट थे जो कि मुझा आप लोगो देना था तो गाई आज का लाइक एम रखते हैं 19K लाइक एम आई होप यार आप लोग एंड क्यों एंड ताम कर लोगोगी याइज वर लूवरा एंड सबस्पूर्ट